Hello guys, welcome to Tacit classes English with Monika. आज हम पढ़ेंगे Fog. ये बहुत छोटी सी पोएम है लेकिन बहुत ब्यूटीफुल है और ये आपको तब समझ में आएगी जब मैं आपको इसका मीनिंग समझाऊंगी और फिर आप साथ साथ में उसको इमेजिन करेंगे। ये छोटी सी पोएम है, इसमें पोइट ने कोहरा, कोहरा देखते हैं ना, सर्दियों का मौसम है, बहुत कोहरा दिखाई देता है सुबह सुबह, तो वो कोहरा या धुंध वो जब आता है और फिर जब चला जाता है तो वो कैसा, किसकी तरह आता है, किसकी तरह चला जाता है, पोइट हमें ये समझाएंगे। इसमें पोइट हमें ये बता रहे हैं कि कोहरा आने और जाने में क्या होता है। जैसे कि एक बिल्ली आती है ना, इस तरीके से वो आता है, ठीक है। एक बिल्ली क्या होती है, जब आती है तो बिल्कुल भी शोर नहीं मचाती, बहुत धीरे से आती है और फिर वो चली भी जाती है, हमें पता भी नहीं लगता। और कोहरा भी ऐसा ही करता है, वो आता है और खामोशी से देखता रहता है और फिर क्या होता है, आगे निकल जाता है। तो इस पोइम को, इस पोइम की सुंदरता को समझने के लिए आप क्या करें, आप इमेजिन कीजिए, आप कल्पना कीजिए कि धुंध कैसे आया है ना, और कुछ समय तक रहा और फिर उसके बाद जो है एक हवा के झोंके के आने के बाद वो वहाँ से चला गया, ठीक है। तो चलो मैं आपको इसको लाइन टू लाइन समझाती हूँ, तब आपको ये पोएम अच्छे से समझ में आएगी। देखिए Fog, Fog क्या होता है, कोहरा, धुंध सब जानते हैं, है ना। तो पोइट क्या बोल रहे हैं, the fog comes on little cat feet, it sits looking over harbour and city on silent haunches and then moves on. Poet कह रहे हैं कि कोहरा और ये जो धुंध है वो क्या होता है, उसका आना और जाना कैसे होता है, एक बिल्ली के जैसा होता है। जैसे एक बिल्ली आती है चुपचाप दबे पांव और फिर चली जाती है, तो उसका आने जाने की जो तुलना कर रहे हैं, वो कंपैरिजन कर रहे हैं, वो किससे कर रहे हैं, बिल्ली के फीट से कर रहे हैं, ठीक है, उसके पैरों से, कि वो चुपचाप धीरे धीरे आती है और चली जाती है। ऐसे ही Fog आता है और चुपचाप से चला जाता है, है ना। एक बिल्ली अपने खामोश पाँव पर चलकर धीरे धीरे आ रही है, कोई भी शोर नहीं कर रही है, और धुंध भी ऐसा ही करता है। Clear. It sits looking over harbour and city. अब जब बिल्ली आती है और आके अपने पैर को बेंड करके, घुटनों को मोड़ के बिल्कुल बैठ जाती है चुपचाप से अपने हिप्स पे, है ना, अपने पीछे कमर की तरफ कमर करके वो बैठ जाती है और साइलेंटली चारों ओर देखती रहती है। अब ऐसे ही ये जो कोहरा है, ये जो धुंध है, वो आता है, शहर में सब जगह फैला हुआ है, चाहे वो आपकी जो है बंदरगाह हो, पोर्ट हो, कुछ भी हो, हर जगह फैला हुआ है और शांति से बैठ के सिर्फ वो देख रहा है सबको। ऐसे ही बिल्ली करती है, वो भी क्या करती है, बैठती है और चुपचाप चारों तरफ सबको देखती रहती है, है ना। तो ये दोनों सेम करते हैं बिल्कुल। और एक ही स्थान पर रुकी रहती है बिल्ली, बिल्कुल शांति से देखती रहती है। यही काम धुंध करता है, है ना। वो क्या करता है कि आएगा, शांति से बैठ जाएगा और चारों तरफ फैल जाएगा, हमको बस धुंध ही धुंध दिखाई दे रहा है। और कैसे ही जब तेज हवा चली तो तुरंत से वो चला गया वहाँ से, ठीक है। तो बिल्ली जो है एक स्थान पर रुकी रहती है और समुद्र और धरती के ऊपर से वो देखती रहती है। यही काम कौन करता है? यही Fog भी यही काम करता है, है ना। और फिर उतनी ही आगे खामोशी से बिल्कुल आगे चली जाती है, ठीक है। तो ये हुआ इसका वर्ड टू वर्ड बच्चों मीनिंग। एक्चुअली में ना पोइट ने हमें क्या समझाया है यहाँ पे, वो जो Fog होता है वो भी ब्यूटीफुली कितनी शांति से आता है और कितनी शांति से बिल्कुल चला जाता है, ये पोइट हमें यहाँ पर समझा रहे हैं। I hope बच्चों ये पोएम आपको अच्छे से समझ में आ गई होगी, और आपको अच्छे से समझ में आ गई है तो मेरे वीडियो को लाइक करो, सब्सक्राइब करो चैनल को और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करो ताकि आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको टाइम पर मिल सके। Thank you for watching.